Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो चलिए इस खूबसूरत sleeves को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम इसको लंबाई मेज़रमेंट कर लेंगे। तो इसको लंबाई मेज़रमेंट करने के लिए इसको डबल फोल्ड में ले ली है। इसके बाद इसको लंबाई मेज़रमेंट करेंगे। तो इसको लंबाई हमने ली है सत्रह पॉइंट फाइव इंच, इसकी चौड़ाई है सेवन पॉइंट टू इंच। आप ज़्यादा भी ले सकते हो। और यहाँ से हम थ्री इंच पर एक छोटा सा मार्क लगाएंगे और यहाँ से ट्रायंगल शेप देते हुए इसे शेप दे देनी है। अब नीचे के ओर से यहाँ से हम सिक्स पॉइंट में एक मार्क लगाएंगे और यहाँ से इसे कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ मैं यहाँ पर हमने छोटा सा कट लगाया है और मिडिल पॉइंट में भी छोटा सा कट लगानी है। अब इसे वन साइड फोल्ड कर लेनी है। अब मिडिल पॉइंट में हमने कट लगाया है, वहाँ से प्लेटेस लगाना स्टार्ट कर देंगे। तो ऐसे ही छोटे छोटे प्लेटेस यहाँ पर लगा लेंगे। जहाँ तक हमारा कट लगी हुई है वहाँ तक इस प्लेटेस को लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ तक हम इस प्लेटेस को लगा लेते हैं। तो वन साइड हमने प्लेटेस को लगा के यहाँ पर स्टिचिंग कर ली है। अब दूसरे साइड में भी इसे स्टिचिंग कर लेनी है। तो सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड में भी इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ तक भी हमारा जहाँ तक कट लगी हुई है वहाँ तक हम इस प्लेट्स को डाल लेंगे और दोनों ही साइड अच्छे से पकड़ते हुए इसे पक्का करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। अब स्टिचिंग करने के बाद ऊपर के साइड में भी हमें ऐसे ही इसे स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए दोनों साइड हमने स्टिचिंग कर ली है। बची हुई फैब्रिक को कट करेंगे और ऊपर के हमारा जो हिस्सा है वो लगभग तैयार हो चुकी है। और ऐसे ही पट्टी लेना है, आप थोड़ी ज़्यादा भी लंबाई यहाँ पर ले सकते हो। तो अब कॉर्नर से मोड़ना स्टार्ट करेंगे। हाथों की मदद से फोल्ड करते हुए इसे घुमाते हुए एक गुलाब के फूल बनाएंगे। जो रोज़ फूल होता है वो काफ़ी आसान तरीके से ऐसे ही आप अगर बनाते हो तो काफ़ी खूबसूरत रोज़ बन के तैयार हो जाती है। तो ऐसे ही हमें छः सात आप चाहो जितना भी यहाँ पर बना सकते हो। तो हमने ज़्यादा नहीं बनाए, छः से सात ही यहाँ पर गुलाब बना लेनी है ऐसे ही। और यहाँ पर गार्ड दे के अच्छा से पक्का कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हम इसको अच्छे से पक्का कर ले रही हूँ। अब यहाँ पर कट करेंगे और ऐसे ही फ्लावर हमें और भी बना के तैयार कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हम छः फ्लावर तैयार कर ली है। ऐसे ही हम पट्टी को लेंगे और कॉर्नर के साइड से फोल्ड करते हुए फ्लावर पत्ती बना के तैयार कर लेंगे। तो ऐसे ही फ्लावर पट्टी ढेर से बना लेनी है।
तो देखिए यहाँ पर फ्लावर पत्ती बना के हमने तैयार कर ली है। अब यहाँ पर कटिंग करके इसे फिनिशिंग कर लेते हैं। अब कटिंग करने फिनिशिंग करने के बाद यहाँ पर हम चौड़ाई ही पट्टी लेंगे और पेपर पेस्टिंग से अच्छे से चिपका लेंगे। तो इसके लंबाई हमने अठारह इंच ली है और इसके चौड़ाई है साढ़े तीन इंच। तो ऐसे ही हाफ़ इंच फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो इसे हाफ़ इंच फोल्ड करते हुए स्टिचिंग करेंगे। ऐसे ही जितना हमारा, जितना लंबाई में हमारा पट्टी है उसको सारा में, उसको पूरा डिज़ाइन पे ही इसे हाफ़ इंच फोल्ड करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसको स्टिचिंग करके लगभग हमने इसको रेडी कर ली है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से कुछ इसका लुक आएँगे निकल के और यहाँ पर जो धागा है उसे हम कटिंग कर लेते हैं। तो हमारा जितना धागा है उसे कटिंग कर ले। अब इसको चौड़ाई हम मेजरमेंट कर लेते हैं। इसका चौड़ाई हमारा लगभग चौदह इंच आ चुकी है, जो कि स्लिप के लिए काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी इसको परफेक्ट नाप होती है। तो यहाँ पर इस पट्टी को लेंगे और उल्टा साइड करते रखते हुए इसे थोड़ी सी मार्जिन छोड़ते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। अब इस मार्जिन को स्टिचिंग करने के बाद उल्टा साइड करते हुए इसे फिर से हम स्टिचिंग करके पाइपिंग के लुक दे देंगे। तो दोनों साइड ही हमें इस पाइपिंग को लुक को, पाइपिंग को बना के तैयार कर लेनी है। तो दोनों साइड हम पाइपिंग बनाने के बाद यहाँ पर जो हमने जो छोटे छोटे मोती है वहाँ पर स्टिचिंग करके इसको अच्छे से लुक दे दी है। अब यहाँ पर थोड़ी सी छोड़ते हुए, क्योंकि अंदर के साइड ये फोल्ड हो जाएगा, लगभग डेढ़ से दो इंच यहाँ पर छोड़ देंगे। डेढ़ इंच ही छोड़ना सही होगा। और यहाँ पर जो फ्लावर पत्ती है वो एक के पर एक रखते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो दोनों साइड ही हम इस फ्लावर पत्ती को लगा के तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना। हम जब भी कोई नई नई वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए दूसरे साइड में भी इस फ्लावर पत्ती को हम लगा ली है। अब मिडिल में लगाएँगे जो हमने गुलाब को फूल यहाँ पर लगाए हैं उसको लगाएँगे, तो उससे पहले हम इसको अगर आगे जोड़ लेंगे। तो यहाँ पर मिडिल साइड से अच्छे से मिलाएँगे आधा हमने और के साइड से इसे सिलना स्टार्ट कर देंगे। नीचे के साइड रखेंगे ऊपर वाला हिस्सा और ऊपर के साइड रखेंगे जो हमने पट्टी तैयार की है डिज़ाइनर पट्टी, उसको रखेंगे और यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पर इसको स्टिचिंग करके हमने लगभग रेडी कर ली है। अब यहाँ पर लगाएँगे जो हमने गुलाब का फूल बनाया है उसको लगाएँगे। तो मिडिल पॉइंट से इसे लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ऐसे ही इसको अच्छे से लगा लेंगे। तो यहाँ पर हम मिडिल से ही स्टार्ट करते हैं क्योंकि मिडिल से अगर स्टार्ट करेंगे तो इसको छोटा बड़ा होना का संभव नहीं होगा और यहाँ पर हमें जितना चाहिए होगा उतना हम ले सकते हैं। तो देखिए ऐसे ही स्टिचिंग कर लेनी है। काफ़ी इजी तरीक़ा से इस डिज़ाइन आप बना सकते हो और इसको बनाने में ज़्यादा कुछ ज़रूरी आपको नहीं होगा। आपके पास अगर कुछ सामान है तो ऐसे ही डिज़ाइनर खूबसूरत सीरीज़ बना के तैयार कर सकते हो। तो ऐसे ही हम चारों चारों जितना हमारा गुलाब फूल बना के तैयार किया सभी लगा ली है। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट में ज़रूर बताना। Thanks for watching.